आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है, निम्न में से किस रासायनिक युग्म का परिणाम निश्चित रूप से स्वतः अभिक्रिया होगी? मतलब पूछा गया है कि यह जो ऑप्शन दिए हैं उसमें से कौन सी रासायनिक अभिक्रिया का युग्म है जो निश्चित रूप से स्वतः अभिक्रिया होगी। ऑप्शन है ऊष्माक्षेपी तथा अव्यवस्था में कमी, बी है ऊष्माक्षेपी तथा अव्यवस्था में वृद्धि, सी है ऊष्माशोषी तथा अव्यवस्था में वृद्धि और डी है ऊष्माशोषी तथा अव्यवस्था में कमी। तो चलिए पहले हम देखते हैं कि स्वतः प्रक्रम के लिए क्या होता है। तो स्वतः प्रक्रम के लिए क्या होता है, हमेशा ही जो मुक्त ऊर्जा है डेल्टा जी, उसका मान कैसा आना चाहिए, ऋणात्मक आना चाहिए, तभी वह प्रक्रम कैसा होगा, स्वतः होगा और अभिक्रिया कैसी होगी, स्वतः होगी। तो हम देखते हैं कि डेल्टा जी का सूत्र क्या होता है। तो मुक्त ऊर्जा डेल्टा जी जो होती है उसका सूत्र होता है delta H minus T delta S. यहाँ पे डेल्टा एच क्या है, डेल्टा एच जो है वो है हमारी एंथैल्पी और डेल्टा एस क्या है वो है हमारी एंट्रोपी। तो डेल्टा एच जो एंथैल्पी है वो क्या कहलाती है, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के दौरान निकलने मतलब बाहर निकलने वाली ऊर्जा या ग्रहण की गई ऊर्जा जो होता है परिवर्तन, उसे हम कहते हैं डेल्टा एच। या सिंपली उसे हम कह सकते हैं कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जो ऊर्जा परिवर्तन होता है, चाहे वो अवशोषित हो या चाहे वो बाहर निकले उत्सर्जित हो, उसे हम कहते हैं डेल्टा एच एंथैल्पी। और टी है तापमान और डेल्टा एस क्या है, एंट्रोपी। एंट्रोपी किसे कहते हैं, अव्यवस्था में जो परिवर्तन हो, होता है, अव्यवस्था में वृद्धि या कमी होती है किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के दौरान, वह क्या कहलाती है हमारी एंट्रोपी। तो अब जो होता है, अब यहाँ बोला गया है कि डेल्टा जी का मान हमेशा क्या होना चाहिए, ऋणात्मक होना चाहिए, तभी वो प्रक्रम कैसा होगा, स्वतः होगा या अभिक्रिया स्वतः होगी। तो उसके लिए क्या कंडीशन होगी, यहाँ पे डेल्टा एच का मान क्या आना चाहिए, ऋणात्मक आना चाहिए, और जो यहाँ पे नेगेटिव साइन है इसलिए हमारा जो एंट्रोपी है डेल्टा एस उसका मान क्या आना चाहिए, धनात्मक। तो डेल्टा एस यानी कि एंट्रोपी का मान धनात्मक आएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जो अव्यवस्था है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है, क्योंकि जैसे जैसे हमारी अव्यवस्था बढ़ेगी वैसे वैसे एंट्रोपी का मान बढ़ेगा और उसका मान क्या आ जाएगा, धनात्मक। तो जो भी स्वतः प्रक्रम होगा उसके लिए पहली शर्त क्या हो गई, हमारा जो एंट्रोपी परिवर्तन है डेल्टा एस उसका मान आना चाहिए धनात्मक, यानी कि क्या हो जाएगा, अव्यवस्था में वृद्धि होगी। दूसरा क्या शर्त है, जो डेल्टा एच यानी कि एंट्रोपी परिवर्तन है उसका मान आना चाहिए हमारा ऋणात्मक। और एंट्रोपी परिवर्तन का मान ऋणात्मक कब आएगा, जब हमारा जो अभिक्रिया है उसमें अभिकारक के जो ऊर्जा है उसमें कमी आ रही है। कमी कब आएगी, जब ऊर्जा अभिकारक से बाहर निकलेगी। तो जब भी डेल्टा एच का मान ऋणात्मक आता है तो वह अभिक्रिया क्या हो जाएगी, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। ठीक है, तो दो शर्तें हो गई स्वतः प्रक्रम की, एक तो अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी होनी चाहिए और दूसरा डेल्टा एस का मान धनात्मक यानी कि अव्यवस्था में वृद्धि। तो चलिए ऑप्शंस चेक करते हैं।
पहला ऑप्शन है ऊष्माक्षेपी, यह तो सही है। अव्यवस्था में कमी, यानी कि डेल्टा एस का मान ऋणात्मक आएगा, यह गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन है ऊष्माक्षेपी, यह सही है, और अव्यवस्था में वृद्धि, तो यह भी सही है, तो हमारा ऑप्शन भी सही। तीसरा जो ऑप्शन है वो है ऊष्मा शोषी, यानी कि डेल्टा एच का मान धनात्मक आ जाएगा, तो यह हमारा हो गया गलत। और चौथा में भी ऊष्मा शोषी, यानी कि डेल्टा एच का मान हो गया धनात्मक, तो यह भी गलत हो गया। तो हमारा जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।